नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने favourite YouTube channel three little tutor में। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियां टाइम टू टाइम वीडियोस के माध्यम से दी जाती हैं। दोस्तों, हम पिछले सत्र से ही केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़ी छोटी बड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियां टाइम टू टाइम वीडियोस के माध्यम से लाते रहे हैं। दोस्तों, पिछली बार बहुत से पेरेंट्स के कमेंट आए थे। कमेंट देकर हमें बहुत ही खुशी हुई कि हमारे चैनल पर दी हुई जानकारी के माध्यम से उनके बच्चों का आसानी से केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन हो गया। तो दोस्तों, इस बार भी हमारा यही प्रयास रहेगा कि आपको टाइम टू टाइम 2022-23 सत्र में एडमिशन में लगने वाली सभी महत्वपूर्ण जानकारियों के बारे में वीडियोस के माध्यम से टाइम टू टाइम अपडेट हम देते रहें, ताकि इस बार जिन भी बच्चे का एडमिशन होना है, जो भी पेरेंट्स अपने बच्चे का 2022-23 सत्र में एडमिशन करवाना चाहते हैं केंद्रीय विद्यालय में class 1 में या फिर किसी अन्य क्लास में, तो उनको सही सही जानकारियाँ रहें। तो दोस्तों, उसी सीरीज़ में आज हम इस वीडियो को लेके आपके सामने आए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप कहीं पे भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको वो सारी जानकारियाँ देने वाला हूँ जो एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होने के पहले आपको जान लेना बेहद ज़रूरी है। अगर आप अपने बच्चे का एडमिशन 2022-23 सत्र में केंद्रीय विद्यालय में कराना चाहते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होने से पहले ही जान लेना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, जो एडमिशन का प्रोसेस है वो लगभग दिसंबर या जनवरी से स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपके साथ शेयर करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको सारे वो इंपॉर्टेंट पॉइंट बताते हैं जो आपके बच्चे के एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने बच्चे का 2022-23 सत्र में यानी कि आने वाले सत्र में केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन कराना चाहते हैं तो तो यहाँ पर हम आपको सबसे पहले ये बताएंगे कि इस वीडियो में हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे एलिजिबिलिटी, यानी कि केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए आपके बच्चे की पात्रता क्या होनी चाहिए, आपका बच्चा एलिजिबल है या नहीं, इसके बारे में हम आपको डिटेल जानकारी देंगे कि आप कैसे पता करेंगे कि आपके बच्चे की एलिजिबिलिटी है या नहीं है केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए। उसके बाद हम आपको आगे बताएंगे कि Age का जो रूल है। दोस्तों, केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए Age का जो फैक्टर है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है, यानी कि अगर आपके बच्चे की Age केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा निर्धारित एज लिमिट से बाहर है, या तो कम है या तो ज़्यादा है, तो आपके बच्चे का class 1 में अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं ऑनलाइन तो आपके बच्चे का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट ही नहीं होगा। इसलिए जो Age का रूल है वो आपके लिए जान लेना बेहद ज़रूरी है कि क्लास के अकॉर्डिंग बच्चे की Age क्या होनी चाहिए। इसको हम इस वीडियो में ही आगे एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड, यानी कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए आपकी कैटेगरी के हिसाब से। अगर आप रिजर्व कैटेगरी में हैं तो आपके पास कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। अगर आपके पास Single Girl Child है, यानी कि आपकी सिर्फ एक बेटी है और कोई बेटा या बेटी नहीं है, तो इनको स्पेशल प्रोविज़न मिलता है, तो उनके लिए क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए। अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं तो आपके पास क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए, या फिर अगर आप सरकारी कर्मचारी नहीं हैं तो आपके बच्चे का एडमिशन किन डॉक्यूमेंट के आधार पे होगा। इन सब की जानकारी डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। और दोस्तों डॉक्यूमेंट से रिलेटेड दो चार वीडियो हमारी पुरानी भी पड़ी हुई हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनका मैं जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। डॉक्यूमेंट्स की सारी जानकारी, पूरी डिटेल जानकारी आप वहां से ले सकते हैं। एक एक करके मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स को एक्सप्लेन किया है, उनका फॉर्मेट भी दिखाया है कि वो किस तरीके से दिखते हैं, वो कैसे बनते हैं, इन सब के बारे में हमने जानकारी दी है। क्योंकि दोस्तों जो डॉक्यूमेंट होते हैं वही सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए। अगला पॉइंट हम देखेंगे कि एप्लीकेशन मोड, यानी कि आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है या फिर ऑफलाइन तरीके से एडमिशन होगा, किस क्लास का किस तरीके से एडमिशन होता है, इसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। उसके बाद अगले पॉइंट में हम देखेंगे कि रिजर्वेशन, यानी कि हमारे इंडिया में कुछ कैटेगरीज को रिजर्वेशन मिलता है, तो कैटेगरी वाइज किन को कितना रिजर्वेशन मिलता है केंद्रीय विद्यालय एडमिशन में, यह भी हम आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे आगे। उसके बाद एडमिशन अंडर RTE, RTE होता है राइट टू एजुकेशन, यानी कि शिक्षा के अधिकार के अधिनियम के अंतर्गत भी केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन होते हैं। तो ऐसे पेरेंट्स जो कि सरकारी नौकरी में नहीं हैं, जिनके बच्चे केंद्रीय विद्यालय में पढ़ना चाहते हैं लेकिन उनके माता पिता सरकारी नौकरी में नहीं हैं, तो उनके लिए RTE के तहत जो एडमिशन होता है वो बहुत ही आसानी से हो जाता है। इसके बारे में भी हम आगे आपको डिटेल से जानकारी देंगे। उसके बाद Priorities, जैसे कि जो सरकारी कर्मचारी होते हैं या फिर जो PSU वगैरह के कर्मचारी होते हैं उनको एडमिशन में प्राथमिकता दी जाती है, तो किनको कितनी प्राथमिकता मिलती है, कैसे मिलती है, इसको भी हम आगे इस वीडियो में कवर करेंगे। और दोस्तों प्राथमिकता कैसे निर्धारित होती है, किसको कितनी प्राथमिकता मिलती है एडमिशन में, इस पर हम डिटेल वीडियो बनाए हैं। उस वीडियो का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप उस वीडियो को जाके ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने उसमें प्रायोरिटी को बहुत अच्छे तरीके से समझाया है, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि कैसे Priorities मिलती है। उसके बाद आगे चलते हैं, सबसे पहला पॉइंट देखते हैं कि एलिजिबिलिटी। तो दोस्तों जिस भी बच्चे के पास सारे वैलिड और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट होंगे, यानी कि आपकी कैटेगरी के हिसाब से, आपकी प्रायोरिटी के हिसाब से अगर आपके पास सारे वैलिड और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट हैं तो आपका बच्चा एलिजिबल है केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए और आप उस बच्चे का फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर Age देख लेते हैं। जो बच्चे की Age है वो पाँच साल या उससे ऊपर होनी चाहिए और सात साल से कम होनी चाहिए। अगर आपके बच्चे की जो Age है वो पाँच साल से ऊपर और सात साल से कम है तो आप अपने बच्चे का class 1 में एडमिशन के लिए केंद्रीय विद्यालय में फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों केंद्रीय विद्यालय में जो एडमिशन होते हैं वो नर्सरी या केजी से नहीं होते हैं, class 1 से ही होते हैं। तो class 1 का जो Age का क्राइटेरिया है वो यही है कि आपके बच्चे की जो Age है वो पाँच साल से ज़्यादा होनी चाहिए और सात साल से कम होनी चाहिए। उसके बाद Age रूल हम देख लेते हैं कि आपके बच्चे की जो Age है वो पाँच साल कंप्लीट होनी चाहिए थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को। उसके बाद आपका बच्चा अगर फर्स्ट अप्रैल को बॉर्न हुआ है, यानी कि अगर पहली अप्रैल को भी आपके बच्चे का डेट ऑफ बर्थ है, यानी कि फर्स्ट अप्रैल को अगर आपका बच्चा पैदा हुआ है तो उसकी जो Age है वो पाँच साल कंसीडर की जाएगी। उसके बाद अगर कोई बच्चा दुर्भाग्यवश डिफरेंटली एबल्ड है, ठीक है, तो उसको जो Age में रिलैक्सेशन है वो दो साल का रिलैक्सेशन उस केंद्रीय विद्यालय के प्रिंसिपल के द्वारा दिया जाता है। उसके बाद क्लास इलेवन ट्वेल्थ में एडमिशन के लिए एज की कोई लिमिट नहीं है। जो बच्चा क्लास इलेवन ट्वेल्थ में एडमिशन लेना चाहता है केंद्रीय विद्यालय में, वो 2022-23 सेशन में क्लास टेंथ या फिर क्लास इलेवंथ एग्ज़ाम पास किया हो। अगर वो इलेवंथ में एडमिशन लेना चाहता है तो वो क्लास टेंथ पास किया होना चाहिए 2022-23 सेशन में, और अगर वो क्लास ट्वेल्थ में एडमिशन लेना चाहता है तो क्लास इलेवंथ पास किया हुआ होना चाहिए 2022-23 सेशन में। यानी कि कहने का मतलब ये है कि उसके क्लास के बीच में गैप नहीं होनी चाहिए। चलिए अब क्लास वाइज एज लिमिट देख लेते हैं कि क्लास वाइज एज लिमिट क्या होती है। तो दोस्तों एक एक करके सारे क्लास वाइज मैं आपको बता देता हूँ। तो class 1 में एडमिशन के लिए जो बच्चे की एज है वो पाँच से सात साल होनी चाहिए। क्लास टू में एडमिशन के लिए छः से आठ साल होनी चाहिए। क्लास थ्री में एडमिशन के लिए सात से नौ साल होनी चाहिए। क्लास फोर्थ में एडमिशन के लिए आठ से दस साल होनी चाहिए। क्लास फिफ्थ में एडमिशन के लिए नौ से ग्यारह साल होनी चाहिए। क्लास सिक्स में एडमिशन के लिए दस से बारह साल, क्लास सेवन्थ में एडमिशन के लिए ग्यारह से तेरह साल, क्लास एट्थ में एडमिशन के लिए बारह से चौदह साल, क्लास नाइन्थ में एडमिशन के लिए तेरह से पंद्रह साल और क्लास टेंथ में एडमिशन के लिए चौदह से सोलह साल के बीच में आपके बच्चे की जो एज है वो होनी चाहिए। तो दोस्तों एज का जो है वो बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है, तो एज आप एक बार ज़रूर अपने बच्चे की चेक कर लें। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और अपना अगला पॉइंट देखते हैं। तो हमारा अगला पॉइंट है कि डॉक्यूमेंट क्या क्या रिक्वायर्ड हैं। तो दोस्तों सबसे पहले एक एक करके सारे Documents के बारे में हम आपको जानकारी देंगे। तो सबसे पहले बर्थ सर्टिफिकेट यानी कि proof of date of birth, जिसे जन्म प्रमाण पत्र भी कहा जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है दोस्तों। अगर आप अपने बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन कराना चाहते हैं class 1 में, तो आपके बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको एडमिशन में प्रॉब्लम हो सकती है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप 2022-23 सेशन में यानी कि आने वाले सत्र में अपने बच्चे का एडमिशन कराना चाहते हैं और अगर आपके बच्चे के पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जल्द से जल्द कोशिश करके बर्थ सर्टिफिकेट वो बनवा लें और उसमें जो एज होनी चाहिए बच्चे की वो पाँच साल से सात साल के बीच में होनी चाहिए। उसके बाद passport size photo of child यानी कि बच्चे की पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो होनी चाहिए और E W S B P L certificate. अगर आप EWS कैटेगरी से हैं, EWS कैटेगरी अभी इंट्रोड्यूस हुई है, EWS को बोलते हैं इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन यानी कि आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग या फिर बिलो पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले। तो अगर आप बीपीएल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास बीपीएल का सर्टिफिकेट होना चाहिए और इसका आपको एडवांटेज मिलेगा। अगर आप EWS कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास EWS का सर्टिफिकेट होना चाहिए, इसका भी आपको एडवांटेज मिलेगा। आप RTE राइट टू एजुकेशन, शिक्षा के अधिकार के अधिनियम के अंतर्गत जो 25% सीट रिजर्व होती हैं यानी कि इसमें एडमिशन का चांसेस ज़्यादा रहता है। अगर आप EWS या फिर बीपीएल सर्टिफिकेट आपके पास है और आप उस केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में है तो केंद्रीय विद्यालय अगर आठ किलोमीटर के रेंज में है या फिर अगर आप शहरी क्षेत्र में हैं और केंद्रीय विद्यालय पाँच किलोमीटर के रेंज में है तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो RTE कैटेगरी के अंतर्गत चला जाएगा और जो आपका एडमिशन है वो आसानी से हो सकता है। तो RTE पर भी हम डिटेल वीडियो बनाए हैं दोस्तों, उस वीडियो को देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वो लिंक आप जा पर जाकर क्लिक करिए। वहाँ पर जाकर आप जो है RTE कैटेगरी में क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं, कैसे एडमिशन होता है, इसके बारे में आपको डिटेल जानकारी दी गई है। उसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं, S C S T O B C non creamy layer P H certificate, यानी कि अगर आप शेड्यूल कास्ट, अनुसूचित जाति, शेड्यूल ट्राइब, अनुसूचित जनजाति, OBC, अन्य पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रीमी लेयर जिसको बोलते हैं, या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड है कोई बच्चा, तो उसका सर्टिफिकेट आप अपने पास बनवा के रखिए, इसका आपको एडवांटेज मिलेगा। और रिजर्वेशन भी आपका तभी एप्लीकेबल होगा अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो। तो दोस्तों इस तरीके से और भी बहुत से Documents हैं, जैसे कि रेजिडेंस प्रूफ, निवास प्रमाण पत्र आपका होना चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप जहाँ रहते हैं वहाँ का रेजिडेंस प्रूफ आप बनवा के रखिएगा। दोस्तों जैसे कि बहुत सारे पेरेंट्स हैं वो <clears throat> रेंट पे रहते हैं, तो वो रेजिडेंस प्रूफ के तौर पे अपना रेंट एग्रीमेंट भी बनवा सकते हैं। उसके बाद आगे आगे हम देखेंगे कि और क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं। अगर आपका बच्चा, अगर आपका बच्चा यानी Single Girl Child है, अगर आपकी अकेली संतान लड़की है, ना उसके कोई और भाई हैं ना बहन है, यानी कि माता-पिता की जो अकेली संतान है वो सिर्फ लड़की है और उसके कोई भाई बहन नहीं है, तो ऐसे केस में उनको स्पेशल प्रोविज़न दिया जाता है एडमिशन में, उनका अलग से कोटा होता है। इस पर भी हम डिटेल वीडियो बनाए हैं, तो दोस्तों उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप जाकर Single Girl Child के बारे में कितनी सीटें होती हैं, कितना रिजर्वेशन मिलता है, क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं, उन सब के बारे में आपको डिटेल से जानकारी मिल जाएगी, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। और इसके लिए एक एफिडेविट लगता है, तो एफिडेविट के बारे में भी हमने जानकारी दी है Single Girl Child वाली वीडियो में, तो उस पर आप जाकर पूरी जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद सर्विस सर्टिफिकेट ऑफ एम्प्लॉय, अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं, चाहे आप राज्य के हैं या फिर केंद्र के हैं, स्टेट के हैं या फिर सेंट्रल हैं, तो आपको सर्विस सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, क्योंकि सरकारी नौकरी वालों को एडमिशन में प्राथमिकता मिलती है। प्राथमिकता यानी कि Priorities, तो प्राथमिकता कैसे मिलती है इस पर हम डिटेल वीडियो बनाए हैं दोस्तों, उसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर जाकर आपको प्राथमिकता अच्छे से समझ में आ जाएगी। वो वीडियो देखने के बाद आप अच्छे से समझ जाएंगे कि कैसे केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए सरकारी नौकरी वालों को प्राथमिकता मिलती है। उसके बाद ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट ऑफ पेरेंट्स, यानी कि नंबर ऑफ ट्रांसफ़र कितने हुए हैं, अगर किसी बच्चे के जो पेरेंट्स हैं वो सरकारी नौकरी में हैं तब तब ये चीज़ें एप्लीकेबल होंगी। सर्विस सर्टिफिकेट और ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट ये उन पेरेंट्स के लिए हैं जो सरकारी नौकरी में हैं, तो उनको सर्विस सर्टिफिकेट और ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट भी देना पड़ता है अगर उनको एडमिशन में प्रायोरिटी चाहिए तो। उसके बाद आधार कार्ड होना चाहिए बच्चे का, अगर नहीं है तो भी कोई बात नहीं, एडमिशन होने के बाद भी आपको ये बनवाना पड़ सकता है। उसके बाद self declaration between school and residence, अगर आप RTE के तहत एडमिशन दे करवाते हैं अपने बच्चे का तो आपको एक स्वप्रमाणित दूरी का जो है वो प्रमाण पत्र देना पड़ता है। आपको खुद से डिक्लेयर करना पड़ता है कि हमारे घर से जो स्कूल की यानी कि केंद्रीय विद्यालय की दूरी है वो शहरी क्षेत्र में अगर आप आरटी के तहत एडमिशन लेना चाहते हैं तो पाँच किलोमीटर के रेंज में है, और अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में एडमिशन लेना चाहते हैं आरटीई के अंतर्गत तो वो आठ किलोमीटर है। तो इस तरीके से दोस्तों बच्चे का ब्लड ग्रुप भी लगता है जब आपके बच्चे का एडमिशन हो जाता है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम भी ब्लड ग्रुप पूछता है, तो अगर आपके पास अवेलेबल है तो भर दीजिए, नहीं अवेलेबल है तो कोई बात नहीं, ये बाद में लगता है एडमिशन होने के बाद। तो दोस्तों ये कुछ सर्टिफिकेट्स और जो प्रमाण पत्र थे उनके बारे में जानकारी थी जो आपको बनवा लेना बेहद ज़रूरी है। अब हम देखते हैं कि एप्लीकेशन मोड क्या होता है, यानी कि फॉर्म ऑनलाइन भरे जाते हैं या फिर ऑफलाइन भरे जाते हैं, इसके बारे में हम आपको इस पॉइंट में जानकारी देंगे। तो सबसे पहले class 1 के लिए जो फॉर्म भरा जाता है वो ऑनलाइन भरा जाता है। आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए official website को विजिट कर सकते हैं। official website का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अभी वो वेबसाइट एक्टिव नहीं हुई होगी, जब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगा तो हम लगातार वीडियोज़ लाते रहेंगे। दोस्तों अब 2022-23 सत्र के लिए हम अपने चैनल पर एक के बाद एक वीडियोज़ लाते रहेंगे जो आपके बच्चे के एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। आप लगातार हमसे बने रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबा के रखिएगा, क्योंकि टाइम बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है, यानी कि टाइम टू टाइम आपको वीडियोस मिलनी चाहिए ताकि जब भी कोई नई जानकारी हो, कुछ चेंजेस हुए हों तो आपको टाइम टू टाइम वो हमारे वीडियोस के माध्यम से आपको अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों online application form class one के लिए भरे जाते हैं official website के माध्यम से। official website का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अभी लेकिन वो जो वेबसाइट है वो एक्टिव नहीं हुई है, या फिर आप अपने स्मार्टफोन एंड्रॉयड से ही उसका एप्लीकेशन है उसकी भी उसको भी डाउनलोड करने का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वो आप एंड्रॉयड ऐप से भी अपने बच्चे का फॉर्म भर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप खुद अपने बच्चे का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है इस पर भी हम डिटेल वीडियो बना चुके हैं। Step By Step अगर आपको डेमो देखना है तो उसकी जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर जाकर आप देख सकते हैं कि कैसे आपको Step By Step बिना कोई गलती किए हुए पूरा डेमो है, किस तरीके से आपको अपने बच्चे का फॉर्म भरना है। Single Girl Child है तो कैसे भरना है, आरटी कैटेगरी है तो कैसे भरना है, अगर आप सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी वाले हैं यानी कि बच्चे के माता पिता सरकारी नौकरी में हैं तब आपको कैसे फॉर्म भरना है, सारी डिटेल आपको वहां पर Step By Step प्रोसेस में मिल जाएगी। वहां पर जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अभी ही एक बार वो वीडियो ज़रूर देख लें ताकि जब एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरना हो तो उस टाइम पर आपको पता हो कि कहाँ पर क्या भरना है, कैसे भरना है, ताकि आप अच्छे से फॉर्म फिल कर सकें। उसके बाद जो क्लास टू से लेके उसके ऊपर की क्लासेस में एडमिशन होते हैं यानी कि class third, fourth, fifth, six, seventh, eight, nine, tenth, उन सब में जो एडमिशन का प्रोसेस है वो ऑफलाइन होता है। तो ऑफलाइन फॉर्म हर केंद्रीय विद्यालय की वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाते हैं। वहाँ पर यह भी बताया जाता है कि किस क्लास में कितनी सीटें अवेलेबल होती हैं, क्योंकि जो क्लास टू से उसके ऊपर की क्लासेस में एडमिशन होते हैं वो तभी होते हैं यदि किसी केंद्रीय विद्यालय में सीटें खाली रह जाती हैं। तो वैसे नॉर्मली हो सकता है कि आप जिस केंद्रीय विद्यालय के लिए देख रहे हैं उस केंद्रीय विद्यालय में सीटें ही ना हो, तो फिर उस केस में क्लास टू से या फिर उससे ऊपर की जो क्लासेस होती हैं उनमें एडमिशन नहीं हो पाता है। लेकिन आप रेगुलर जो केंद्रीय विद्यालय से संबंधित वेबसाइट हैं, अपनी हर केंद्रीय विद्यालय की अपनी खुद की वेबसाइट है, उन वेबसाइट्स को चेक करते रहें। हालांकि टाइम आने पर मैं आपको इन सब की भी जानकारी वीडियोस के माध्यम से टाइम टू टाइम देता रहूँगा। आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करें और आप आराम से घर पे बैठ जाएं, आपको सारी जानकारी टाइम टू टाइम देते रहेंगे हम। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है online application mode for class one and offline application mode for class two and onwards, इस तरीके से आप अपने बच्चे का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूज़न रहता है कि केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए कोई एंट्रेंस एग्जाम होता है क्या class 1 में? तो class 1 में एडमिशन के लिए कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है। सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी के बेसिस पर, आपकी जो कास्ट कैटेगरी है उसके बेसिस पर, इन सब के बेसिस पर आपके बच्चे का लॉटरी के माध्यम से, लॉटरी प्रोसेस के माध्यम से एडमिशन होता है, एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है। उसके बाद आगे पॉइंट हम देखते हैं, रिजर्वेशन पर एक नज़र डालते हैं कि किस कैटेगरी को कितना रिजर्वेशन मिलता है। तो जो 25% ऑफ टोटल सीट्स होती हैं किसी केंद्रीय विद्यालय में, वो रिजर्व होती हैं एडमिशन अंडर RTE, यानी कि राइट टू एजुकेशन के अंतर्गत 25% जो सीटें होती हैं वो रिजर्व होती हैं। तो जो 25% सीटें रिजर्व होती हैं ये सभी डिसएडवांटेज कैटेगरी जैसे कि EWS, BPL, SC, ST, OBC, non creamy layer, physique या फिर जो किसी भी तरीके से सोशल या फिर इकोनॉमिकल बैकग्राउंड से थोड़ा सा पिछड़े हुए लोग हैं उनको जो है उसमें एडमिशन मिलता है। तो दोस्तों एक बार हम आपको नज़र डाल के दिखाते हैं कि शेड्यूल कास्ट को कितना मिलता है रिजर्वेशन। शेड्यूल कास्ट को यानी कि एससी अनुसूचित जाति को 15% रिजर्वेशन, शेड्यूल ट्राइब यानी कि एसटी अनुसूचित जनजाति को 7.5% reservation, OBC non creamy layer को 27% रिजर्वेशन और जो पर्सन विद डिसेबिलिटी यानी कि जो दिव्यांग बच्चे हैं उनको 3% रिजर्वेशन मिलता है केंद्रीय विद्यालय एडमिशन के लिए। तो दोस्तों ये था रिजर्वेशन का, मैंने आपको बता दिया। अब चलते हैं अपने अगले पॉइंट पे। हमारा अगला जो पॉइंट है वो है एडमिशन अंडर RTE। RTE के माध्यम से जो एडमिशन होते हैं, तो आपको मैं यहाँ पर एक बार फिर से बता देता हूँ कि डिसएडवांटेज ग्रुप कौन-कौन से होते हैं। तो डिसएडवांटेज ग्रुप जो है हमारे वो जनरल EWS, अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और EWS कैटेगरी के हैं, OBC non creamy layer, schedule caste, schedule tribe, person with disability, orphan child, homeless child, destitute, HIV positive, जो भी सोशली या फिर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से बच्चे आते हैं वो सभी डिसएडवांटेज ग्रुप में आते हैं और वो सभी एलिजिबल होते हैं एडमिशन अंडर RTE, RTE के लिए एडमिशन के लिए। तो दोस्तों RTE में 25% सीटें वो अलग से रिजर्व होती हैं, उसमें सरकारी नौकरी वालों को प्रायोरिटी नहीं मिलती है। तो ये बहुत ही अच्छा मौका होता है उन सभी पेरेंट्स के लिए कि वो अपने बच्चे का एडमिशन करा सकें जो किसी भी सरकारी नौकरी में नहीं है। जनरली लोगों के माइंड में ये कॉन्सेप्ट होता है कि केंद्रीय विद्यालय में सिर्फ सरकारी नौकरी वाले के बच्चों का एडमिशन होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। 25% सीटें, यानी कि अगर किसी केंद्रीय विद्यालय में 40 सीटें हैं तो उसमें से 10 सीट जो होती हैं वो RTE के तहत उन सभी उन सभी जो कि सरकारी नौकरी में नहीं है उनके बच्चों के लिए रिजर्व होती हैं, तो आप उसमें एडमिशन करवा सकते हैं। दोस्तों, जो आपका एडमिशन होता है वो लॉटरी प्रोसेस के तहत होता है और RTE के लिए एक रूल है कि आप जिस भी केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं वो केंद्रीय विद्यालय आपके घर से, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र के हैं तो 8 किलोमीटर के रेंज में होना चाहिए, अगर आप शहरी क्षेत्र के हैं तो 5 किलोमीटर के रेंज में होना चाहिए। और दूसरा जो रूल है वो ये है कि आप डिसएडवांटेज ग्रुप से बिलोंग करते हों, जैसे कि जनरल EWS या फिर आप जो है BPL card धारक हों, या फिर OBC non creamy layer, SC ST, person with disability, orphan, homeless, destitute या फिर HIV positive child, तो आप RTE के तहत एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल होते हैं। अब मेरा अगला पॉइंट जो है वो प्रायोरिटी है। प्रायोरिटी को हम आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे। दोस्तों, अगर आपको Priorities को अच्छे से समझना है तो उसकी जो वीडियो है उसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देते हैं। यहाँ मैं शॉर्ट में कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो रही है, लेकिन यहाँ पर इस वीडियो में जो भी जानकारी आपको दी गई है ये एडमिशन से पहले जान लेना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, हम और भी जानकारियों को अलग अलग छोटे छोटे वीडियोस के माध्यम से टाइम टू टाइम लाते रहेंगे 2022-23 सेशन के लिए, तो लगातार आप हमारे साथ बने रहिएगा। तो फर्स्ट प्रायोरिटी जो मिलती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय होते हैं उनके बच्चों को मिलती है, या फिर जो एक्स सर्विसमैन होते हैं उनके बच्चों को मिलती है। उनकी जॉब जो है वो ट्रांसफरेबल भी, नॉन ट्रांसफरेबल कोई भी हो वो एलिजिबल होते हैं, उनको सबसे पहली प्राथमिकता दी जाती है एडमिशन में। इसी तरीके से जो दूसरी प्राथमिकता मिलती है एडमिशन में वो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो PSU के एम्प्लॉय हैं या फिर ऑटोनॉमस बॉडी के एम्प्लॉय हैं या फिर इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग के एम्प्लॉय हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, उनकी भी जॉब ट्रांसफरेबल हो, नॉन ट्रांसफरेबल हो, उनके बच्चों को सेकेंड प्रायोरिटी मिलती है। तो दोस्तों, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय जैसे कि रेलवे कर्मचारी और डाक विभाग के, और इसी तरीके से जो ऑटोनॉमस बॉडी यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग वगैरह हैं जैसे IIT वगैरह हैं, या फिर जो गवर्नमेंट के PSUs हैं जैसे कि भेल, बेल, इन सब के जो कर्मचारी हैं उनको सेकेंड प्रायोरिटी मिलती है। इसी तरीके से जो स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय होते हैं यानी कि राज्य सरकार के जो कर्मचारी हैं उनको थर्ड प्रायोरिटी मिलती है, उनकी भी जॉब ट्रांसफरेबल हो या फिर नॉन ट्रांसफरेबल हो उनको प्रायोरिटी मिलती है। इसी तरीके से अगर स्टेट गवर्नमेंट के जो PSU autonomous body के एम्प्लॉय हैं या फिर इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग के एम्प्लॉय हैं तो उनको फोर्थ प्रायोरिटी मिलती है। और children from any other category like private sector, farming, businessman, यानी कि ऐसे बच्चे जिनके माता पिता किसी भी सरकारी नौकरी में नहीं है उनको सबसे कम प्रायोरिटी मिलती है, यानी कि फिफ्थ प्रायोरिटी मिलती है। तो दोस्तों, इस तरीके से जो PSU या फिर इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग के कर्मचारी हैं, अगर वो उस केंद्रीय विद्यालय में अपने बच्चे का फॉर्म भरते हैं जिन केंद्रीय विद्यालय को उनका PSU या फिर institute of higher learning sponsor करता है, तो उन एम्प्लॉयज़ को सबसे पहली प्रायोरिटी मिलेगी। यानी कि अगर किसी बच्चे के माता पिता इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग का मतलब किसी IIT में पढ़ाते हैं या वहाँ पर कर्मचारी हैं, अगर उसी IIT में आने वाले केवी के अंतर्गत वो फॉर्म भरते हैं तो उनको सबसे पहली प्रायोरिटी मिलती है। जैसे कि IIT मुंबई का कोई एम्प्लॉय है और वो अपने बच्चे का आईआईटी मुंबई जो केंद्रीय विद्यालय है उसमें फॉर्म भरते हैं तो उनको सबसे पहली प्रायोरिटी मिलेगी। इसी तरीके से पीएसयू यानी कि मान लीजिए एनटीपीसी है, एनटीपीसी के कर्मचारी हैं और उसी एनटीपीसी में कोई केंद्रीय विद्यालय है जिसको एनटीपीसी स्पॉन्सर करता है, तो उसके जो एम्प्लॉई हैं अगर वो अपने बच्चे का उसी एनटीपीसी में फॉर्म भरते हैं तो उनको पहली प्राथमिकता दी जाएगी, सबसे पहले एडमिशन उनका होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये Priorities भी आपको समझ में आ गई होंगी। इसको और अच्छे से समझने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, मैं बार बार कह रहा हूँ आप उन वीडियोस को जाके ज़रूर देखें ताकि आपको चीज़ें एकदम से क्लियर हो जाएं। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियाँ थी जो आपको एडमिशन के पहले जान लेना बेहद ज़रूरी थी। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप अपने बच्चे का एडमिशन दो हज़ार बाईस तेईस सेशन में कराना चाहते हैं और आपको सही जानकारी सही टाइम पर चाहिए तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से सही टाइम पर सही जानकारी बिल्कुल दी जाएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, घंटी वाला निशान यानी कि बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि जो नोटिफिकेशन हो वो आपको टाइम से मिल जाए और आप टाइम से उस वीडियो को देख पाएँ जो आपके बच्चे के एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आगे भी हम इसी तरीके की informative video time to time लाते रहेंगे जो केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़ी हुई हैं, जो आपके बच्चे के एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।